तो आज हम बात करेंगे जो मुकाबला होने वाला है रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु और वुमेन्स और दिल्ली वुमेन्स के बीच में, इसके बारे में डिटेल से इस मुकाबले के बारे में हम इस वीडियो में चर्चा करने वाले हैं। साथ में ही दोस्तों जिस भाई ने भी हमारे ने हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया वो ज्वाइन कर लीजिएगा। लिंक आपको टेलीग्राम की वीडियो को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहाँ जाके आप हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हो, क्योंकि आफ्टर टॉस आपके पास सभी इन्फॉर्मेशन हमारे टेलीग्राम चैनल पर ही आने वाली हैं। तो प्लीज़ आप टेलीग्राम हमारा ज़रूर ज्वाइन कर लीजिएगा। अब हम बात करेंगे दोस्तों आ, सबसे पहले वेन्यू के बारे में। तो आप यहाँ पर देख सकते हो जो मुकाबला खेला जाएगा ना दोस्तों, वो आपके लिए D Y Patil sorry Brabourne stadium Mumbai में खेला जाने वाला है। जी हाँ दोस्तों, ब्रेबोर्न स्टेडियम मुंबई में खेला जाने वाला है और आमतौर पर स्पिनर के लिए विकेट थोड़ी फायदेमंद है। वनस्पत फास्टर के पेस बॉलर को इतनी ज़्यादा मदद नहीं मिलेगी जितनी कि स्पिनर को मदद मिलने वाली है। आप यहाँ पर देखोगे टोटल 10 मुकाबले यहाँ पर खेले गए हैं। पहले बल्लेबाजी करते हुए 5 मुकाबले और सेकंड बल्लेबाजी करते हुए भी 5 मुकाबले यहाँ पर विन किए हैं। बात करें एवरेज के बारे में तो फर्स्ट इनिंग एवरेज स्कोर एक सौ पैंसठ निकल कर आता है आ, दोस्तों, और सेकंड इनिंग्स में थोड़ा एवरेज दोस्तों यहाँ पर घटता है। इस बात को आप थोड़ा ध्यान में रखकर चलिएगा। हाईएस्ट टोटल यहाँ पर ऑस्ट्रेलियन वुमेन ने बनाया है। आ, मैं वुमेन्स के बारे में बात कर रहा हूँ, दो सौ नौ रन। लोएस्ट टोटल इंग्लैंड की वुमेन्स ने बनाया 96 रन। आ, लेकिन आपके लिए मैं बता दूं यहाँ पर दोनों ही टीमों की एक औसत बल्लेबाजी है, तो मेरे हिसाब से 150 आ, के अप्रोक्सीमेट आपको स्कोर देखने को मिल सकता है। बात करें 150 और 150 से नीचे तीन बार स्कोर देखने को मिला है, 150 टू 169 एक बार, 170 टू 189 तीन बार और 190 एबव यहाँ पर दोस्तों तीन बार स्कोर देखने को मिला है। याद रखिएगा दोस्तों यहाँ पर आपके लिए जो स्पिनर है ना वो इंपॉर्टेंट रोल प्ले करने वाले हैं, इस बात को आप ध्यान में रखकर थोड़ा सा चलिएगा। अब हम बात करते हैं प्लेयर बाय प्लेयर एनालिसिस के बारे में। तो सबसे पहले आप देखोगे शेफाली वर्मा जो कि ओपन करती हुई नजर आ जाएंगे दोस्तों। आ, महिलाओं का सहवाग मैं इन्हें कहता हूं आउट होने की परवाह नहीं है और यदि ये खेल गए तो दोस्तों बहुत लंबा ये खेलते हैं। आप देखोगे इस वेन्यू पर तीन मुकाबले इन्होंने खेले हैं, 85 रन का स्कोर किया है, 28 का एवरेज, स्ट्राइक रेट इनका हमेशा हाई रहने वाला है। ओवरऑल आप देख सकते हो छप्पन मुकाबलों में तेरह सौ तैंतीस रन और कैरियर स्ट्राइक रेट भी बहुत शानदार 132, एवरेज ठीक ठाक है 24 का, टी ट्वेंटी में चलता है इतना। अब बात करें एलाइस कैस्पी, यदि ये ओपन नहीं करेंगे दोस्तों तो जमाइमा रोड्रिगस ओपन कर सकती हैं, लैनिंग तो शायद ओपन ना करें। एलाइस कैस्पी का आप देखोगे पंद्रह मुकाबलों में ओवरऑल इन्होंने 307 रन किए, चौबीस पच्चीस का एवरेज है, स्ट्राइक रेट शेफाली वर्मा जैसा है वन थर्टी टू का। उसके बाद मैग लैनिंग जो कि टीम के कैप्टन है और सबसे इंपॉर्टेंट प्लेयर मैं इन्हें कहूँगा। दोस्तों बैटिंग ऑर्डर में थोड़ा सा फेरबदल हो सकता है, जमाइमा रो, रोड्रिगर्स नंबर तीन पर और ये नंबर चार पर खेल सकती हैं, ये थोड़ा सा चेंजेस हो सकता है इनका। यदि सबसे पहले बात की जाए वेन्यू पर, वेन्यू पर चार मुकाबले मात्र इन्होंने खेले हैं, one fifty one seventy five का स्कोर किया है। याद रखिएगा वेन्यू पर काफ़ी अच्छी ये खेलती हैं, इनको आप ध्यान में रखकर चलिएगा। 162 का यहाँ पर इनका एवरेज है। ओवरऑल यदि बात की जाए तो 132 टी ट्वेंटी मुकाबले के लिए 3405 रन का स्कोर किया, 36 का एवरेज, काफ़ी अच्छा एवरेज है। थोड़ा स्ट्राइक रेट कम है लेकिन वेन्यू पर बहुत हाई स्ट्राइक रेट है, इस बात को आप ध्यान में रखकर चलिएगा। अब हम आपके लिए कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी की चॉइस देंगे, बस आप वीडियो ध्यान से और पूरी देखते रहिएगा। जमाइमा रोड्रिगर्स बहुत शानदार प्लेयर हैं दोस्तों, इंडिया की बहुत टेक्निकली स्ट्रॉन्ग प्लेयर हैं। पांच मुकाबलों में वेन्यू पर 82 रन का स्कोर किया है, उसके अलावा 16 का एवरेज है। वेन्यू पर इतनी अच्छी नहीं खेल पाई हैं दोस्तों, स्ट्राइक रेट भी इतना अच्छा नहीं है। लेकिन यदि बात करो ओवरऑल कैरियर के बारे में तो 80 मुकाबले इन्होंने टी ट्वेंटी खेले हैं, सत्रह सौ चार रन का स्कोर किया, उनतीस का एवरेज है, 114 का स्ट्राइक रेट है। दोस्तों इनका स्ट्राइक रेट आपके लिए वन, वन टेन और वन फिफ्टीन के अप्रोक्सीमेट ही देखने को मिल जाएगा। टेक्निकली बहुत स्ट्रॉन्ग प्लेयर हैं और आप इन्हें ले सकते हो, रेगुलर ए स्कोर कर कर दे सकती हैं। अब हम बात करते हैं मरिजाना कैप के बारे में। तो ये अफ्रीकन प्लेयर हैं, आप देख सकते हो यहाँ पर 94 मुकाबलों में ग्यारह सौ अठहत्तर रन किए, उन्नीस का एवरेज है, छियानवे का स्ट्राइक रेट, स्ट्राइक रेट थोड़ा कम है और वहीं छिहत्तर विकेट भी इन्होंने निकाले हैं। उसके बाद आप देखोगे यहाँ पर आ, लूरा हैरिस, लूरा हैरिस अच्छी प्लेयर हैं। दोस्तों इनका रिकॉर्ड मैंने टाइप नहीं किया लेकिन प्लेयर बहुत शानदार है। ग्रैंड लीग की बहुत इंपॉर्टेंट चॉइस है। जी हाँ दोस्तों, स्मॉल लीग की तो मैं इतनी अच्छी चॉइस नहीं कहूँगा लेकिन ग्रैंड लीग की बहुत अच्छी चॉइस है। लूरा हैरिस को आप जरूर अपनी टीम में ट्राई करिएगा ग्रैंड लीग के। तानिया भाटिया, तानिया भाटिया का देखोगे आप, आ, इन्हें लूरा हैरिस से ऊपर बल्लेबाजी के लिए भेजा जा सकता है, विकेट कीपिंग सेक्शन में ये नजर आ जाएंगी। और इनका देखोगे 53 मुकाबलों में वन सेवेंटी टू रन का स्कोर किया, नौ का, नौ का एवरेज है और 91 का स्ट्राइक रेट है। तो ये भी सिर्फ ग्रैंड लीग की चॉइस है, स्मॉल लीग में आप इन्हें ट्राई मत करिएगा। शिखा पांडे इंपोर्टेंट बॉलर हैं। जी हाँ दोस्तों, इंपोर्टेंट बॉलर हैं इनकी टीम की ओर से। आप देखोगे बासठ मुकाबलों में 208 रन किए हैं, बल्लेबाजी भी ठीक ठाक की है, तेरह का एवरेज है, तानिया भाटिया से तो अच्छा ही है। और साथ में छप्पन मुकाबलों में तैंतालीस विकेट भी इन्होंने निकाले हैं। तो आप एज अ बॉलर ही तानिया भाटिया को अपनी टीम में ट्राई करिएगा, आपको इंपोर्टेंट बॉलर है, सॉरी शिखा पांडे हो जाती हैं। उसके बाद राधा यादव, वेन्यू पर आप देखोगे पांच मुकाबलों में चार विकेट इन्होंने निकाले हैं, उन्नीस का एवरेज है। वहीं सड़सठ मुकाबलों में चौंसठ विकेट, सड़सठ मुकाबलों में चौंसठ इनिंग्स में अड़सठ विकेट इनके हैं, उन्नीस का एवरेज है। आ, तो दोस्तों इंपोर्टेंट प्लेयर ए हो सकती हैं क्योंकि स्पिन के लिए थोड़ा सा विकेट फेवर करने वाला है और ए बहुत अच्छी स्पिन गेंदबाजी करती है। पूनम यादव का देखोगे चार मुकाबलों में चार विकेट, बाईस का स्ट्राइक रेट है, बहत्तर मुकाबलों में दोस्तों नाइन्टी एट। तो ये दोनों दोस्तों आपके लिए की प्लेयर का रोल प्ले कर सकती हैं, पूनम यादव और राधा यादव। जी हाँ दोस्तों, इस बात को आप ध्यान में रखकर चलिएगा, ये दोनों की प्लेयर का आपके लिए रोल प्ले कर सकती हैं। अरुंधति रेड्डी ग्रैंड लीग की शानदार चॉइस है, स्मॉल लीग में आप इन्हें ट्राई मत करिएगा। बात करें रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु की महिलाओं के बारे में, तो आप यहाँ पर देखोगे स्मृति मंधाना ओपन करती हुई नजर आपके लिए आ जाएंगी और काफ़ी इंपॉर्टेंट प्लेयर है। आ, नोट करिएगा दोस्तों, as a captain vice captain आप इन्हें अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। आप यहाँ पर देख सकते हो सात इनिंग्स में इन्होंने दो सौ उनतीस रन बनाए हैं। वेन्यू पर बता रहा हूँ अड़तीस का एवरेज है, स्ट्राइक रेट 152 का। तो आप समझ सकते हो कि वेन्यू के अकॉर्डिंग कितनी इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं। साथ में यदि आप ओवरऑल देखोगे तो 116 मुकाबलों में 2802 रन, 27 का एवरेज है कैरियर एवरेज, और कैरियर स्ट्राइक रेट भी आप देखोगे एक सौ तेईस रन का है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाती हैं। दोस्तों आपको कौन इंपॉर्टेंट लगता है वीडियो पर कमेंट कर कर जरूर बताइएगा। और हाँ भाई प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दिया कर दिया करो। आप आठ दस लोग ही हो जो मेरी वीडियो देखते हो, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दिया करो, तो मैं सोचूंगा कम से कम कहीं ना कहीं मेरा सफल है वीडियो बनाना। अब सोफी डिवाइन, सोफी डिवाइन यदि दोस्तों गेंदबाजी करती हैं ना तो आपके लिए कैप्टनसी का बेस्ट ऑप्शन है, हो सकती है सोफी डिवाइन यदि गेंदबाजी करती हैं। और गेंदबाजी नहीं करती हैं ना तो इतना अच्छा ऑप्शन कैप्टनसी का नहीं है। लेकिन यदि आप ओवरऑल इनका देखोगे तो 119 मुकाबलों में इन्होंने उनतीस सौ उनहत्तर रन बनाए, एवरेज उनतीस का है। और दोस्तों स्ट्राइक रेट 121 का है। वही 103 इनिंग्स में इन्होंने गेंदबाजी भी की है और 110 विकेट निकाले हैं। अब यहाँ पर पिछले कुछ समय से गेंदबाजी नहीं कर रही हैं, अब गेंदबाजी करेंगी या नहीं करेंगी इसके बारे में अपडेट मैं आपके लिए टेलीग्राम पर देने वाला हूं, तो प्लीज़ आप टेलीग्राम हमारा ज्वाइन करना बिल्कुल मत भूलिएगा। लिंक आपको टेलीग्राम की वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। उसके बाद बात करें एलिस पेरी के बारे में। एलिस पेरी ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है और कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी की इंपॉर्टेंट चॉइस है। हालांकि एलिस पेरी थोड़ा नीचे बल्लेबाजी के लिए जा सकती है। आप पेरी का देखोगे सात मुकाबलों में चार विकेट चार विकेट इन्होंने निकाले हैं और तीस का एवरेज है। वहीं एक सौ उनतालीस मुकाबलों में पंद्रह सौ पैंतीस रन है, तीस का एवरेज है। और एक सौ इकतीस मुकाबलों में गेंदबाजी की एक सौ बाईस विकेट निकाले हैं। लेकिन दोस्तों एलिस पेरी पिछले कुछ समय से गेंदबाजी नहीं कर रही हैं। इनकी यदि अंतर्राष्ट्रीय टीम के लिए खेले खेलती हैं तब, लेकिन तब डोमेस्टिक टूर्नामेंट खेलती हैं तो गेंदबाजी ये करती हैं। अब देखना पड़ेगा कि एलिस पेरी गेंदबाजी करेंगी या नहीं करेंगी, इसके बारे में भी अपडेट आपके लिए हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिलेगी, तो प्लीज़ आप टेलीग्राम ज्वाइन करना हमारा बिल्कुल मत भूलिएगा। बात करें दोस्तों यहाँ पर डेन बैंक नेकरैक के बारे में, आ, तो इनका देखोगे 86 मुकाबलों में अठारह सौ सतहत्तर रन है और दोस्तों 28 का एवरेज है, 94 का स्ट्राइक रेट। स्ट्राइक रेट इतना अच्छा नहीं है। 82 मुकाबलों में 65 विकेट हैं और आप देखोगे 23 का इनका एवरेज है। आ, प्लेयर ये ठीक ठाक हैं, आप ट्राई कर सकते हो। ऋचा घोष दोस्तों ये हार्ड हिटर हैं। जी हाँ दोस्तों, इस बात को ध्यान में रखकर चलिएगा, ये हार्ड हिटर है, अच्छी खासी ये हिटिंग करती हैं। ऋचा घोष का यदि आप देखोगे तो तीन मुकाबले खेले हैं इस वेन्यू पर, इक्यावन रन की हैं, पच्चीस का एवरेज है दोस्तों। एक मुकाबले में बल्लेबाजी इनकी नहीं आई थी और एक का स्ट्राइक रेट, स्ट्राइक रेट इनका हमेशा हाई रहने वाला है। पैंतीस मुकाबलों में पाँच सौ तिरसठ रन है, छब्बीस का एवरेज है दोस्तों। ऋचा घोष इंपोर्टेंट प्लेयर आपके लिए हो सकती हैं। जी हाँ दोस्तों, बिल्कुल इंपोर्टेंट प्लेयर हो सकती हैं और इनका बैटिंग ऑर्डर शायद ज़्यादा चेंजेस ना किया जाए, लेकिन आपके लिए इंपोर्टेंट प्लेयर हैं ऋचा घोष। उसके बाद देखोगे कनिका आहूजा और इंद्रानी रॉय एक ग्रैंड लीग की चॉइस है। स्मॉल लीग में आप इन्हें अवॉइड कर कर चल सकते हो और लेकिन आप ग्रैंड लीग में ज़रूर इन्हें ट्राई कर लेना। जी हाँ दोस्तों, ग्रैंड लीग में ज़रूर ट्राई कर लेना। एरिन बर्न्स पांच मुकाबलों में तीस रन है, एक सौ छियासठ का स्ट्राइक रेट है, ये भी ग्रैंड लीग की चॉइस है। मेगन शट ये आपको स्मॉल लीग की चॉइस है। जी हाँ दोस्तों, मेगन शट स्मॉल लीग की चॉइस है। छियानवे मुकाबलों में नाइन्टी फाइव रन इन्होंने इनिंग्स में दोस्तों वन ट्वेंटी फोर विकेट निकाले हैं, पंद्रह के एवरेज है। नोट करिएगा, डेथ ओवर में भी ये गेंदबाजी करने वाली हैं, तो आपको इंपॉर्टेंट प्लेयर हो जाती हैं। उसके बाद रेणुका सिंह ठाकुर इंडिया के स्टार गेंदबाज है, तीन मुकाबलों में वेन्यू पर दो विकेट चटकाए हैं दोस्तों इन्होंने। और आप देखोगे यहाँ पर तो छत्तीस का स्ट्राइक रेट भी इनका है। बत्तीस मुकाबलों में ओवरऑल इकतीस विकेट इन्होंने निकाले हैं और दोस्तों आप देखोगे इक्कीस का एवरेज है, तो स्ट्राइक रेट एवरेज कुछ भी कह लीजिएगा, तो ये भी आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और पाटिल खेलती हैं या इनकी जगह कोई और खेलेगा उसके बारे में अपडेट मैं टेलीग्राम पर दूंगा, तो प्लीज़ आप टेलीग्राम ज्वाइन करना हमारा बिल्कुल मत भूलिएगा। लिंक आपको टेलीग्राम के वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो चलिए बात करते हैं यहाँ पर हमारी टीम के बारे में, लेकिन उससे पहले यदि आपने माई फैमिली में डाउनलोड नहीं किया, डाउनलोड कर लीजिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन मिल जाएगी। डाउनलोड कर कर आपके लिए राज वन टू थ्री कोड डालना है। जैसे ही आप कोड डालोगे हमारी तरफ से आपके लिए सौ रुपये का कैश बोनस आ जाएगा। और यदि आप आ, दोस्तों और ज़्यादा कैश बोनस ज्वाइन लेना चाहते हो तो आप हमें टेलीग्राम पर ज्वाइन कर लीजिएगा। अब इसको डाउनलोड करने के लिए मैं क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि आप फ्री लीडर बोर्ड ज्वाइन कर सकोगे, वीकली लीडर बोर्ड जो कि तीन लाख तक आपके लिए प्राइस देने वाला है। उसके बाद दोस्तों यदि आप दस हज़ार या दस हज़ार से ज़्यादा इन्वेस्टमेंट करते हो पर डे तो आपके लिए हम छह सौ ऑटोमेटिक कैशबैक देंगे। और दोस्तों उसके अलावा आप यहाँ पर देखोगे, आप इस पर खेलते हो तो आपके लिए लो एंट्री फीस है, एक से दो मिनट में आपके लिए बैंक विड्रॉ मिल जाएगा। और दोस्तों लो कंपटीशन है, तब इतने सारे बेनिफिट एक एप्लीकेशन दे रही है तो आप क्यों दूसरी एप्लीकेशन के पास जा रहे हो। आप एक बार जरूर इस पर ट्राई कर कर देखिएगा दोस्तों, लिंक आपको इसकी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। डाउनलोड कर कर राज वन टू थ्री कोड जरूर डालना है। आप यदि एक हाई इन्वेस्टर हो ना तो इससे बेस्ट एप्लीकेशन आपके लिए कहीं भी नहीं मिलने वाली है। तो चलिए फिलहाल हम टीम तैयार कर लेते हैं। सबसे पहले बात करेंगे यहाँ पर विकेट कीपिंग सेक्शन में, तो यहाँ पर देखोगे Richa Ghosh one of the best choice है। तानिया भाटिया इतनी अच्छी चॉइस नहीं है। इंद्रानी रॉय दोस्तों सिर्फ ग्रैंड लीग की चॉइस है और मंडल भी इतनी अच्छी चॉइस नहीं है। तो हम यहाँ पर ऋचा घोष को अपनी टीम में ट्राई करेंगे। बात करें दोस्तों बल्लेबाजी सेक्शन के बारे में, तो बल्लेबाजी सेक्शन में आप देखोगे आपके पास स्मृति मंधाना है, मैक लेनिंग है, सोफिया डिवाइन है। तो दोस्तों इन तीन बल्लेबाज को मैं अपनी टीम में ट्राई कर कर चल रहा हूं। उसके बाद यदि बात की जाए ऑप्शंस के बारे में तो जमाइमा रोड्रिगर्स है, एलाइस कैस्पी है, ये भी शानदार चॉइस है और जमाइमा रोड्रिगर्स तो इंपॉर्टेंट चॉइस है।
हैदर नाइट तो आपके लिए शायद खेलती हुई नजर ना आए, इनके बारे में जो भी अपडेट आएगी टेलीग्राम पर करूंगा, तो प्लीज़ आप टेलीग्राम ज्वाइन करना हमारा बिल्कुल मत भूलिएगा। ऑलराउंडर सेक्शन के बारे में अभी हम चर्चा कर लेते हैं। एलिस पेरी हैं, मरीजाना कैप दोनों को ट्राई करूंगा। शेफाली वर्मा को इंटरेस्टिंग है, शेफाली वर्मा को ऑलराउंडर सेक्शन में डाल दिया तो शायद कुछ एक आधा ओवर ही गेंदबाजी करती हुई नजर आ जाए। तो अभी तो मैं फिलहाल की स्थिति में इन तीनों ही तीनों ही ऑलराउंडर को अपनी टीम में ट्राई करने वाला हूं। बात करें यहाँ पर बॉलिंग सेक्शन के बारे में, आ, मेगन शट हैं और दोस्तों यहाँ पर ठाकुर हैं। जैस जैसन खेलेंगे तो अपडेट मैं टेलीग्राम पर करूंगा। उसके बाद दोस्तों जैस जैसन तो शायद ना खेलें, आ, आपके पास ऑप्शन है आ, राधा यादव है, शिखा पांडे है, पूनम यादव है, आप इनमें से किसी को ट्राई कर सकते हो। मैं यहाँ पर राधा यादव को अपनी टीम में ट्राई कर रहा हूँ और मैं एक एक्स्ट्रा बल्लेबाज जमाइमा रोड्रिगस के साथ अपनी टीम में जाना पसंद करूंगा। अब हम बात करते हैं कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी के बारे में। तो आप यहाँ पर देखोगे और ऑप्शन देखोगे आप यहाँ पर एलिस पेरी आपके लिए बहुत शानदार ऑप्शन है कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी का। उसके बाद आप देखोगे स्मृति मंधाना इंपोर्टेंट ऑप्शन है कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी का। सोफिया डिवाइन ये भी आपके लिए इंपोर्टेंट है दोस्तों। और यदि इनकी टीम की ओर से बात की जाए तो मरिजाना कैप ये इंपोर्टेंट है। चार ऑप्शन मैंने आपके लिए बताए। शेफाली वर्मा थोड़ी हिट एंड मिस वाली प्लेयर हो जाएंगी, लेकिन आपके लिए जो कंफर्म कैप्टन और वाइस कैप्टन आने वाले हैं ना वो टेलीग्राम पर मिलने वाले हैं। तो प्लीज़ आप हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना बिल्कुल मत भूलिएगा। लिंक आपको टेलीग्राम की वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना है, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।